हेलो गाइज, मेरा नाम कुंदन कुमार है, मैं फ्रॉम बिहार से हूँ। फिर मेरे टूरिस्ट वीज़ा लगवाने के लिए मैंने सर्च किया था बहुत।
इससे ज़्यादा भाई मैं तो आप लोगों के घर आकर वीज़ा अप्लाई नहीं कर सकता। ये दो पीपीआर रिक्वेस्ट आई हैं। हमारा ये कवर लेटर होता है, इतना ऐसा कवर लेटर बनाओगे तो आपका भी वीज़ा आएगा। ये तीन पासपोर्ट पे स्टिकर लग के आया है और इनमें से दो बंदे मियाँ बीबी हैं। ये भाई दो New Zealand के वीज़े आए हैं, आप लोग देख लो। So hey guys, so guys welcome back to the channel. So guys यार सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज ये वीडियो भाई बहुत स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में हम लोग गिव अवे अनाउंस कर रहे हैं। भाई आगे आने वाले दिनों में हम पांच लोगों के फ्री में वीज़ा डालेंगे, ठीक है भाई। तो आज के बाद भाई एक अप्रैल के बाद मेरे जितने भी वीडियो आएंगे या आ रहे हैं या आ चुके हैं, एक अप्रैल के बाद आपको सारे वीडियो पर भाई कमेंट करने हैं, आपको वीडियो को पांच व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करना है और साथ ही साथ आपने क्या करना है, उस वीडियो पर कमेंट करना है। और ये जो दो हमारे इंस्टाग्राम के अकाउंट है, एक ये वाला है और एक ये वाला है, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं, तीन लोग हम लोग यूट्यूब की वीडियो पर जो कमेंट आते हैं वहां से सिलेक्ट करेंगे, दो बंदे हम लोग जो इंस्टाग्राम पर मेरे कमेंट आते हैं वहां से हम लोग सिलेक्ट करेंगे, ठीक है भाई। इंस्टाग्राम पर अगर मान लो कोई दो बंदे हम जो सिलेक्ट करेंगे उन्होंने हमारे अकाउंट को फॉलो किया होना चाहिए, और जो यूट्यूब की वीडियो पर जो कमेंट आते हैं वो कमेंट हम लोग एक सिलेक्ट करेंगे। उस बंदे ने हमारे वीडियो पर कमेंट, लाइक, चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ उस बंदे ने पांच व्हाट्सएप ग्रुप में या पांच लोगों को उसने शेयर किया होना चाहिए, ठीक है। हम लोग कैसे सिलेक्ट करेंगे ये हम लोग पंद्रह जून को जब लाइव आएंगे तब मैं आपको बता दूंगा कि हम कोई भी एक या दो या कितनी भी वीडियो उठा के उनमें से जितने भी कमेंट हो गए उनमें से कोई एक बंदा सिलेक्ट करेंगे, वो हम लोग आपके सामने लाइव आएंगे। और जैसे भी तरीका रहेगा, इस बार हम जो नया तरीका लेके आएंगे उसमें भाई कोई भी बंदा आ सकता है, वो आप लोगों के सामने होगा, ठीक है भाई। तो भाई आज का वीडियो, अब आपको करना क्या है, जितने मेरे वीडियो आ रहे हैं उस पर कमेंट करना है, शेयर करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ये दोनों इंस्टाग्राम के जो अकाउंट है उनको फॉलो कर लेना और वीडियो पर कमेंट भी करते रहना, ठीक है भाई। तो आज भाई हमारे पास देखो भाई तीन पासपोर्ट पर स्टिकर लगकर आया है और दो पीपीआर रिक्वेस्ट आई है और दो New Zealand के वीज़े आए हैं और एक Australia का वीज़ा आया, ठीक है। तो आज का ये वीडियो है जो मिक्स होने वाला है। सबसे पहले मैं दो New Zealand के वीज़े दिखा दूं। ये भाई दो New Zealand के वीज़े आए हैं, आप लोग देख लो।
हेलो गाइज, मेरा नाम कुंदन कुमार है, मैं फ्रॉम बिहार से हूँ। फिर मेरे टूरिस्ट वीज़ा लगवाने के लिए मैंने सर्च किया था, बहुत सारे ऑफिस से बात किया था, लेकिन मुझे कहीं सेटिस्फैक्शन नहीं मिला था। जो कि मैं यूट्यूब पे सर्च करते करते मोंटी पाजी का वीज़ा मैंने देखा। इनका वीडियो देख के मुझे इनका तरीका बहुत जेन्युइन लगा, हॉनेस्टी लगा, और जो कि काम करने का इनका जो तरीका है, और बिल्कुल ही जहाँ पे बहुत सारे एजेंट दस लाख पाँच लाख मांगते हैं, ये ओनली फाइव थाउजेंड में मेरा हमारा टूरिस्ट वीज़ा लगवा दिए। Within seven days, only seven days में हमारा वीज़ा आ गया।
और इसके साथ साथ भाई एक Australia का वीज़ा आया है, आप लोग देख लो, एक Australia का वीज़ा आया है। उसके बाद भाई ये दो पीपीआर रिक्वेस्ट आई हैं, आप लोग देख लो भाई, ये दो पीपीआर रिक्वेस्ट आई हैं। और उसके बाद भाई ये तीन, ये देख लो भाई, ये तीन passport पर स्टिकर लगकर आया है आप लोगों के सामने भाई, ये देख लो भाई। मैं आप लोगों को हर वीडियो में ही बोलता हूँ, मैं आपको हर वीडियो में ही बोलता हूँ कि भाई लोग अभी आप लोग वेट मत करो, Canada इस वक्त धड़ाधड़ वीज़े दे रहा है। जो भाई अभी भी वेट कर रहे हैं, जिनको Canada का वीज़ा चाहिए, मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आप लोग आ जाओ जल्दी जल्दी भाई, इस वक्त Canada ट्रेंड में चल रहा है। ऐसा ना हो कि एक बार क्या हुआ था कि New Zealand भी भाई ट्रेंड में वीज़े दे रहा था, तब बहुत सारे लोगों ने ध्यान नहीं दिया। जब New Zealand ट्रेंड से आउट हो चुका था तब लोगों ने वीज़े डाले, लेकिन तब तक ट्रेंड जा चुका था, ठीक है। और दो पीपीआर रिक्वेस्टें आई हैं भाई, ये देख लो, दो पीपीआर रिक्वेस्टें आई हैं, ये देख लो। और दो New Zealand के वीज़े आए हैं और एक Australia का वीज़ा आया है। तो भाई इन दिनों New Zealand भी वीज़े दे रहा है भाई, Australia का अच्छी प्रोफाइल पर वीज़ा आ रहा है और Canada का वीज़ा भाई अगर आपकी कैसी भी प्रोफाइल है, एक बार आप लोग मेरे से ज़रूर बात करो। किसी भाई को अगर मेरे से बात करना है किसी भी वीज़े से रिलेटेड, तो ये मेरा क्यूआर कोड है गूगल पे का, ये फ़ोन पे का है। इस पर दो सौ रुपये डालने हैं आपने, इस नंबर पर स्क्रीनशॉट डालना है। ये गूगल पे के क्यूआर कोड को स्कैन करके आपने दो सौ रुपये डालने हैं, ये वाले नंबर पर स्क्रीनशॉट भेजना है और वहाँ एक लड़का आपको मेरा नंबर देगा और एक टाइमिंग देगा, ठीक है भाइयों। देखो भाइयों आजकल दो सौ दो सौ रुपये बहुत ज़्यादा लोग डाल रहे हैं, इसलिए हो सकता है कि ये जो बंदा है आपको टाइम देने में थोड़ा समय लगा दे, दो घंटे भी लग सकते हैं, तीन घंटे भी। लेकिन आप लोग दो सौ रुपये डालने के बाद भाई एक तो वीडियो पर कमेंट मत करने लग जाया करो कि भाई मैंने दो सौ रुपये डाल दिए कोई रिप्लाई नहीं दे रहा है, थोड़ा टाइम लगता है, ठीक है। थोड़ा सा आप लोग हमारे साथ कोऑपरेट किया करो, बारी सबकी आएगी। देखो भाई मैं दो सौ रुपये मैंने फ़ीस इसलिए रखी है क्योंकि जब पहले मैं फ्री में बात करता था तो बहुत कॉल आते थे, पूरा पूरा दिन कॉल आते थे, मुझे नंबर यहाँ तक कि स्विच ऑफ करना पड़ता था, ठीक है। इसलिए मैंने दो सौ रुपये फ़ीस रखी है। देखो भाई दो सौ रुपये आपको भी पता है कि एक जेन्युइन फ़ीस है, तो किसी भी भाई को अपनी फ़ाइल के बारे में डिस्कस करना है, ठीक है, किसी को समझ में नहीं आ रहा है कि आईटीआर कितनी भरनी है, ठीक है भाई। मैं आपको हर वीडियो में बोलता हूँ कि भाई अगर आपको अपनी फ़ाइल को सही तरीके से मैनेज करना आ गया, ठीक है, आईटीआर कितने की भरनी है, एंट्री कैसे कर, करनी है, स्टेटमेंट कैसे मैनेज करनी है, हर एक छोटी से छोटी बात मैं आपकी सुनूंगा, आपको सही तरीके से गाइड करूंगा। अगर भाई आप जिससे वीज़ा अप्लाई करवा रहे हो, अगर उस बंदे को थोड़ा सा भी नॉलेज है या ज्ञान है तो आपका वीज़ा डेफिनेटली आएगा। अगर उस बंदे को नॉलेज ही नहीं है, भाई कुछ बंदे ना कवर लेटर ही नहीं लगाते हैं। मैं ये हर वीडियो में इसलिए बोलता हूँ क्योंकि कवर लेटर एक ऐसी चीज़ है जिस पर आपका पूरा वीज़ा टिका होता है। ये देखो, ये कवर लेटर पर अभी हाल ही में Canada ने वीज़ा दिया है, देख लो। देखो भाई हमारा जो कवर लेटर होता है वो ऐसा होता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो भाई, ये देखो भाई, हमारा जो कवर लेटर होता है वो ऐसा ऐसा कलरफुल कवर लेटर होता है। देखो भाई, ये देखो भाई, हमारा ये कवर लेटर होता है। इतना ऐसा कवर लेटर बनाओगे तो आपका भी वीज़ा आएगा। अगर आपका कवर लेटर इतना अट्रैक्टिव होगा तो आपका भी वीज़ा आएगा, ठीक है। देखो भाई, किसी भी कंट्री का वीज़ा हो, अगर आपकी ट्रैवल आइटनरी और आपका कवर लेटर, अगर ये दोनों चीज़ें आपने अच्छे से बना ली, क्योंकि वीज़ा ऑफिसर ये देखता है कि इस बंदे को उस कंट्री के बारे में कितना नॉलेज है, या ये बंदा क्या चीज़ है, या ये बंदा वापस आएगा या नहीं आएगा। बस ये दोनों चीज़ें होती हैं। कवर लेटर के ज़रिए आप ये समझा सकते हो कि आप काम क्या करते हो, आपके फैमिली में कौन है, आप पैसा कैसे कमाते हो, आईटीआर कितनी भरते हो, आपके पास फाइनेंशियल क्या क्या है, एफडी है या नहीं है, आप साल में कितना कमा लेते हो, कितनी कंट्री ट्रैवल करी हुई है, आप वापस क्यों आओगे, आपके फैमिली टाइज़ क्या हैं, आपके होम टाइज़ क्या हैं। मतलब मेरा कहने का मतलब है कि कवर लेटर वो चीज़ होता है जिसमें आप अच्छे से एम्बेसी को अपने बारे में एक्सप्लेन कर सको कि आप वापस क्यों आओगे, आपका पर्पज़ क्या है, आप कहाँ कहाँ घूमेंगे, आप खर्चा कितना करना चाहते हो, ये चीज़ें होती हैं। लेकिन इन चीज़ों को सही तरीके से एक्सप्लेन करना ये हर बंदे की बस की बात नहीं है। हालांकि चीज़ बहुत सिंपल है, लेकिन फिर भी अगर आप लोगों की कोई भी क्वेरी है तो आप लोग इस क्यूआर कोड पे दो सौ रुपये डालकर ये वाले व्हाट्सअप नंबर पर मेरे को स्क्रीनशॉट भेज सकते हो। इस पे मेरा एक लड़का है, वो अभी यहाँ नहीं है, लेकिन वो जहाँ भी है आपको मेरा नंबर देगा और एक टाइमिंग देगा, ठीक है भाइयों। और रही बात Australia की, इन दिनों Australia भाई थोड़ा सा ढीला चल रहा है। अगर आपकी फ़ाइल अच्छी है, अगर आपकी फ़ाइल, अगर आपका फंड अच्छा है, अगर आपकी आईटीआर अच्छी है, अगर आपका कंपटीशन चार्ट अच्छा है, अगर आपकी ट्रैवल हिस्ट्री अच्छी है, तो भाई वीज़ा ऑफिसर आपको वीज़ा दे देगा, ठीक है। एक बार आप वीज़ा डालने से पहले मेरे से कांटेक्ट कर लेना, चाहे मेरे से वीज़ा मत अप्लाई करवाना, एक बार आप लोग मेरे से बात कर लेना। ये मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि मुझे दो सौ रुपये बनेंगे, मैं चाहता हूँ कि आप लोग एक गलत लोगों के हाथ ना आ जाओ, गलत एजेंट के हाथ में ना आ जाओ। भाई कल मेरे को एक लड़के का कॉल आया, वो बंदा बोला कि मुझे मेरा एजेंट मेरा रिफ्यूजल लेटर नहीं दे रहा है। भाई देखो, वो उसका रिफ्यूजल लेटर उसको नहीं दे रहा है। और मैं देखो भाइयों, कवर लेटर चेक कराता हूँ, आइटनरी चेक कराता हूँ, मेल आईडी अगले की होती है, मोबाइल नंबर आप अगले का होता है, पूरा एप्लीकेशन फॉर्म चेक कराता हूँ, पूरा वीज़ा चेक कराता हूँ, फिर जाके फीस काटता हूँ। फीस भी अगले बंदे के क्रेडिट कार्ड से कटती है, ठीक है भाई। देखो भाई, मेरा काम बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है। मैं आज मैं मैं डेली आप लोगों के लिए रात भर बैठ बैठ के चिल्ला चिल्ला के वीडियो इसलिए बनाता हूं कि भाई आप लोग खुद अपने एजेंट आप बनो, थोड़ा सा सचेत हो जाओ। बहुत टाइम हो गया आप लोगों ने एजेंटों को पैसे बहुत दे दिए। अब भाई इतना एजुकेटेड ज़माना है, इंटरनेट है, सारा कुछ है यार, अब तो भाई प्लीज़ अपने आप को समझो, अपने एजेंट से सवाल जवाब करो, कम से कम आप उनसे ये तो पूछो कि भाई मेरी फाइल कब लगी है, मेरा कवर लेटर कहाँ है, मेरी आइटनरी कैसी है, मेरा होटल बुकिंग कहाँ है। जब ये चीज़ें लेने से आपको दो फायदे होंगे। एक तो बाई चांस अगर एम्बेसी आपका इंटरव्यू करती है तो वो चीज़ें जब आपके पास होंगी तो डेली उसको पढ़ोगे तो कुछ तो कुछ आपके दिमाग में बैठेगा। दूसरी बात है कि कल को जब आप ट्रैवल करोगे, जब वो चीज़ें आपके पास होंगी तो कम से कम आप फ्री बैठोगे तो उसको पढ़ोगे। तो मेरा कहने का इतना ही मकसद है कि भाई प्लीज़ थोड़ा सा अपने एजेंट को सवाल जवाब करो। अगर आपका भाई एजेंट या जो बंदे से आप वीज़ा अप्लाई करा रहे हो उसको थोड़ा बहुत भी ज्ञान है या वो ट्रांसपेरेंट है तो आप लोग वीज़ा भी ले जाओगे, दिक्कत भी नहीं आएगी, पैसा भी नहीं खराब होगा। नहीं तो भाई मैंने पहले भी एक वीडियो में बोला था, अंधेरे में तीर मार रहे हो, धूड़ में लठ मार रहे हो। ठीक है भाई, देखो भाई मेरा काम इतना ही है कि मैं डेली आप लोगों को आके, आप लोगों को अगर बंदा पहचानने की आ, कहते हैं ना परख है, तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि ये जो सामने वाला बंदा बैठकर जो बोल रहा है कि वो क्या है, या वो झूठ बोल रहा है, या वो हमें डरा रहा है, या क्या कर रहा है। देखो भाई बंदा आपने पहचानना है, मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं, बस इससे ज़्यादा भाई मैं तो आप लोगों के घर आकर वीज़ा अप्लाई नहीं कर सकता। मैंने इतना चीज़ें इजी कर दी हैं, मेरी फीस भी बहुत नॉर्मल है, मैं हर चीज़ें चेक कराता हूँ, आपके साथ डिस्कस करता हूँ ताकि आप लोगों को एजुकेट करूँ, ताकि आपको नॉलेज आए। ठीक है भाई, देखो भाई मैंने ये चीज़ें सब फेस की हुई है। मैं 2017 से लगा ट्रैवल करने, मैंने पाँच साल लगातार देखो खुद ट्रैवल किया, अपने वीज़े सारे लिए। शुरू शुरू में कुछ रिफ्यूजल आए, मैंने अपने पासपोर्ट पर कोई भी कंट्री नहीं छोड़ी थी जिसका मैंने वीज़ा ना मतलब अप्लाई किया हो। शुरू शुरू में रिफ्यूजल आए, फिर मैंने समझा कि ये चीज़ क्या होती है, कैसे काम करती है। आज मैं आपको बता दूं, मोस्ट ऑफ द केस में 90 परसेंट जो वीज़े रिफ्यूज़ होते हैं वो आईटीआर की वजह से होते हैं और बैंक स्टेटमेंट की वजह से होते हैं। आप लोग एक बार मेरे को अपनी आईटीआर, आप अपनी छः महीने की बैंक स्टेटमेंट मेरे को चेक करा देना, मैं आपको बता दूंगा कि आपके वीज़ा आने के कितने परसेंट चांस हैं। और अगर मेरी कही हुई बात में एक परसेंट भी अगर दिक्कत आ गई तो आप लोग मुझे कमेंट करके बोल देना कि भाई आपने गलत बोला था। मैंने इतने बंदों को बोला था कि हाँ मैं आपका वीज़ा नहीं अप्लाई करूंगा, आपका वीज़ा नहीं आएगा। और जब उन्होंने किसी और एजेंट से वीज़ा अप्लाई किया, जब उनके रिफ्यूजल आए और जो मैंने पॉइंट बोले थे कि इस पॉइंट पे रिफ्यूजल आएगा और उसी पॉइंट पर रिफ्यूजल आए, उन्होंने बाद में मेरे को कांटेक्ट किया कि वाकई में मोंटी भाई आपने उस दिन बोला था कि तेरा वीज़ा नहीं आएगा, मैंने किसी और एजेंट से वीज़ा अप्लाई कराया और जो बात मैंने बोली थी ना उसी पॉइंट पर एम्बेसी ने रिफ्यूजल दिया है। भाई देखो मेरे को इतना नॉलेज हो गया है, मैं अपने नॉलेज की बड़ाई नहीं करता या आप लोगों को मैं छोटा नहीं फील करा रहा हूँ। मैं सिर्फ इतना बताना चाह रहा हूँ कि अगर आप लोग भी एक चीज़ पर लगातार छः महीने साल काम करोगे तो किसी भी एम्बेसी का वीज़ा आपसे बड़ा नहीं है, किसी भी कंट्री का वीज़ा इंसान से बड़ा नहीं है। ठीक है, आप अगर छः महीने तक अगर आपने अपनी फाइल पर काम कर लिया तो मैं गारंटी करता हूं आप लोग वीज़ा ले जाओगे।
जैसा मैं आपको बताऊंगा अगर आपने वैसा काम कर लिया, गारंटी करता हूं छह महीने सातवें महीने में आपका वीज़ा आ जाएगा। मेरे से जिन बंदों ने जनवरी 2023 से लेकर जनवरी 2000, सॉरी जनवरी 2023 से लेकर जून 2023 तक जिन्होंने बात करी थी, वो बंदे इस जनवरी से लेकर इस मार्च के बीच में वीज़ा ले गए। ठीक है भाई, तो भाई मेरा मकसद सिर्फ इतना ही है, बाकी आप लोग खुद समझदार हो। अगर आपको थोड़ा सा भी लगे कि ये बंदा सच बोल रहा है तो भाई ये मेरा क्यूआर कोड है, दो सौ रुपये डालकर बात कर लेना। ठीक है, मैं ईमानदारी से अपना काम कर रहा हूँ, सिर्फ पाँच से दस हज़ार मेरी फीस है। मैं चाहता तो एक वीज़े से अपने इतने पैसे कमा सकता था, क्योंकि मुझे तो एक बकरा चाहिए। सारे लोग यही करते हैं। अगर मैं मेरी फीस दस लाख भी कर दूं ना, तो मुझे पता है कि एक आधा पागल बंदा मुझे मिल जाएगा महीने में। ठीक है, तो बट मैं ऐसा काम नहीं करता। अगर मैं ऐसा पैसा कमा भी लूँगा तो भाई मेरे को रात को नींद नहीं आएगी, क्योंकि भगवान ऊपर बैठ के देख रहा है, वो बहुत बलशाली है, बहुत पावरफुल है। ठीक है भाई, भाई मैं ज़्यादा बोलूँगा तो बस वही बात हो जाएगी। तो भाई ठीक है, मिलेंगे आपको एक नई वीडियो में। अगर मेरे से कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। मिलेंगे आपको एक नई वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।